Hey hi everyone, welcome back to my channel meenus life. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत प्यारे होंगे, खुश होंगे। प्यारे तो आप सब हैं, आप लोगों का प्यार जो हमें भर भर के मिल रहा है वो पता चल रहा है और बहुत खुश होंगे। ऐसे ही खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। अभी बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए क्योंकि थर्ड वेव भी आने वाली है, तो खुश रहिए। तो चलिए फिर से बात करते हैं आज एक ऐसे बंदे की जो कि अपने आप को बहुत ज़्यादा इस्लाम का मतलब दिखाता है कि वो बहुत ज़्यादा जो करता है वही सही है। इस बंदे के पास कोई काम नहीं है, ये इतना घटिया है, ये बंदा इतना घटिया है कि ये बंदा हमेशा क्या करता है, अपने वीडियोस में शुरू कैसे करता था, ये सिर्फ टारगेट करता है किसको, औरतों को। सॉफ्ट टारगेट करेगा औरतों को, औरतों को टारगेट करना, औरतों को अपने वीडियोस के वीडियो में, अपने सारे वीडियोस में औरतों को जलील करना, गंदी गंदी बातें बोलना, बकवास करना उन लोगों के बारे में, सब कुछ ये करता है। इसके पास और कोई काम नहीं है क्योंकि ये सारा कुछ करके देख लिया है, तो अब ये औरतों के ऊपर आ गया है। तो भैया तुम मर्द बनो, औरतों के ऊपर आना पहले तो छोड़ो, सबसे पहली बात ये है, ठीक है। इसके ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी और आज मैं फिर से बना रही हूँ। इस बंदे ने, ठीक है, आप अपना काम कर रहे हो करो, आपको जिसको सपोर्ट करना है करो, खिलाफ भी बोलना है खिलाफ भी बोलो, कोई ये नहीं है। पर आप जो, आपके जो अल्फाज होते हैं ना, आपके जो शब्द होते हैं, उनको चयन, मतलब जो चूज़ करने का एक तरीका होता है ना, शब्दों का चयन, वो ऐसा रखो ना कि किसी का दिल ना दुखे। लोग कितने चिढ़ जाते हैं आप लोगों की ये पे। आप जब अपने आप को दूसरे के वीडियो में आप कमी निकालते रहते हैं, कमी निकालते रहते हैं। इस, ये बंदा हमेशा कमियां निकालता है। हाँ, इसने क्या किया था कि इसने सितारा जी के खिलाफ भी बहुत कुछ बोला था, बहुत कुछ बोला था। तभी मैंने इस पर एक वीडियो बनाया था और आप लोग नहीं दे, आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो देखिएगा मेरे चैनल पर, वीडियोस में सेलेक्ट करके स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाइएगा तो इस, उस टाइम भी मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाया था, reaction video. तो एक बात सुनो भाई, तुम भाई तो पता नहीं तुम्हें बोलना चाहिए या नहीं, पर हमारे ऐसे ही है। तो मैं औरतों को टारगेट करके क्या मिलता है तुम्हें, एक बात बताओ। तुम अपने सिंपल नॉर्मल व्लॉग्स नहीं ला सकते हो? हुँ? तुम ये बोलते हो कि एक औरत जिसे इतनी तकलीफ़ हुई है, अगर वो रो रही है, आप अपना खाना दिखाते हो, आप अपना नाचना गाना सब कुछ दिखाते हो, तो क्या कोई अपना दुख तकलीफ़ नहीं बता सकता है social media पर? ये बकवास करता था कि रोने बैठ जाती हैं, इसका यही काम है बस। ये औरतों को, मैंने इसके बहुत सारे वीडियोस देखे, औरतों को ये टारगेट करता है। उसके बाद जब इसे इसकी तरफ हेट आने लगे, लोग इसके खिलाफ बोलने लगे, तो इसने डिसाइड किया कि मेरी बड़ी इंसल्ट <laughs> इंसल्ट हो जाती है, मैं नहीं बोलूँगी। तो भैया आपने कौन सा काम किया है इज़्ज़त वाला, ये बताओ। इज़्ज़त वाले काम आप करेंगे तब तो आपको लोग इज़्ज़त देंगे। इंसल्ट वाला काम आप करते हो तो आपकी इंसल्ट होती है, लोग गालियाँ देते हैं भर भर के आपको, तो वो भी ना करें, लोग अपनी भड़ास भी ना निकालें, वो तो करेंगे ही। सितारा जी के लिए भी लेकर इन्होंने कितना गंदा बोला कि वो झूठ बोल रही है, वो फेक है, इसने सब कुछ पहले से दुनिया भर की पोथी पर्चियाँ लेकर बैठ गए थे एक सबूत दिखाने के लिए। तो ठीक है, आपने ये साबित कर दिया कि आपने जो सर्टिफिकेट वगैरह दिखाए थे ना, बहुत लोग बोलते हैं शादी हुई ही नहीं है, शादी हुई ही नहीं है, तो ये प्रूफ जो आपने दिखाया कि हाँ शादी हुई है, उसके लिए तो हम आपको थैंक यू बोलते हैं कि आपने दिखाया कि हाँ शादी हुई है। लेकिन जब इस तरह से आपने दिखाया कि शादी हो चुकी है तो फिर आप खिलाफ क्यों बोल रहे हैं? आप एक मतलब अगर आपकी बहन या बेटी के साथ ऐसा हो तो आप एक बार उस दर्द को, तकलीफ़ को सोचते तो देखिए कि किस तरह से ऐसा हो। वैसे आपको क्यों तकलीफ़ सोचेंगे, आपने तो खुद शादी मतलब वैसा साइन करवा के रखा हुआ है ना, परमिशन जिसे बोलते हैं वो आप लोगों ने, आपने खुद भी लेकर रखा हुआ परमिशन अपनी वाइफ से तीन साल से कि आपको शादी करनी है करके। आप तो, आप भी उसी टाइप के हैं, उसी टाइप के हैं आप। आपको भी अपनी बीवी से कुछ लेना देना नहीं, शायद अपनी बीवी बच्चों से कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ वीडियोस में कमाने के लिए। कल भी आपने कम्युनिटी डाली कि अब मैं मेरी वाइफ को लेकर नहीं आऊँगा, मेरे बच्चे तो दिखेंगे पर मेरी वाइफ। आप जो बोलते हैं वो तो आप करते हैं नहीं, ये तो जाहिर सी बात है। आपके हिसाब से आप जो बोलते हैं वही सही रहता है, आप जो रिव्यू देते हैं वही सही रहता है। आप बोलते हैं कि बाकी यूट्यूबर्स जो भी बोलते हैं वो गलत बोलते हैं, मैं जो सामने लेकर आता हूँ वही सबसे सही रहता है, ऐसा वैसा फलाना ढिमकाना, ये सब कुछ बकवास जो आप करते हैं। अच्छा, तो आप जो अपने वीडियो में लोग बोलते हैं कि चलो ठीक है, अपनी वाइफ वाइफ जो होती है ना, मतलब स्त्री जाति जो होती है वो सम्मान की अधिकारी होती है। तो इस्लाम में तो नहीं है कि अपनी बीवी को लाकर social media पर नचाना। मैं आपकी वाइफ का बेइज्जती नहीं कर रही हूँ, मैं आपसे सवाल कर रही हूँ यहाँ पर, आप ध्यान से बोलिएगा। आप ढोलक पर नचा रहे हैं ना अपनी वाइफ को, खुद भी नाच रहे हैं, क्या ऐसा है? आप लोगों में तो पर्दा बहुत है ना, हुँ? पर्दा क्यों है? सम्मान देने के लिए औरत को है ना, तो फिर क्यों नचाते हैं आप? हुँ? आप गुदगुदी करते हैं, कहाँ कहाँ गुदगुदी करते हैं social media पर, शर्म नहीं आती है? अपनी वाइफ को लेकर आकर गुदगुदी करते हैं, इसका मतलब आप अपनी वाइफ का भी इज्जत नहीं करते हैं। आप अगर अपनी वाइफ की भी इज्जत करते होते ना तो आप उसके साथ ऐसा नहीं करते। यहाँ तक कि आप किस करते हैं अपनी वाइफ को, यहाँ तक कि आप किस करते हैं अपनी वाइफ को social media पर, तो शर्म नहीं आती आपको? आप ये सब करते हैं, हुँ? शर्म नहीं आती है? आप जो एक एजेंडा लेकर बैठ गए थे कि हमारे यहाँ तो होती हैं शादियाँ, होती हैं शादियाँ, मैंने पहले भी सवाल पूछा था कि शादी होती है तो भैया औरतों को क्यों नहीं? मैंने पहले भी पूछा था, अगर औरतें कर ले तो औरत ख़राब और मर्द करे तो मर्द अच्छा, मर्द उसको सपोर्ट करे और दूसरी औरत को जिस जिसको नई को लेकर आए और पुरानी को छोड़ दे, छोड़ दे रोने के लिए कि तुम रो, तुम समझो, तुम्हारे बच्चे समझे। जिस तरह से सितारा जी के हस्बैंड ने बोला कि तुम जानो तुम्हारे बच्चे जाने, तो यही आप लोगों की थिंकिंग है, यही आप लोगों का सोच है।
अगर आप इतने अच्छे हैं, सच्चे हैं, तो फिर क्यों क्यों आप मतलब आप जब आप आप बोलते हैं कि आप पूरे इस्लाम के नियम को मानते हैं, तो आप पूरा इस्लाम का नियम मानो ना, पूरा नियम मानो। आप जो जो वीडियोस आपने कल तो आपने कम्युनिटी डाली है कि आप नहीं लेकर आएंगे अपनी वाइफ को, ठीक है, देखते हैं हम लोग कितने दिन तक नहीं आती हैं, जो आती नहीं है आपकी वाइफ कितने दिन तक नहीं आएंगी, ये हम लोग देखते हैं, पहली बात। दूसरी बात ये है कि जो वीडियोस आपने डाल रखे हैं ना, उन्हें किस करते हुए, नचाते हुए, गवाते हुए, उनके साथ अलग अलग चैलेंजेस लेते हुए, वो सब प्राइवेट कर दीजिए या डिलीट कर दीजिए, वो भी तो कर दीजिए। अगर आप ऐसा चाहते हैं कि कोई ना देखे आपकी वाइफ को, तो वो सब भी तो कर दीजिए। आपको वो भी करना चाहिए ना, या नहीं करना चाहिए? सबसे आपकी गंदी आदत ये है कि आप औरतों की इज्जत के लायक नहीं समझते हैं और औरतों को आप बुरा भला बोलते हैं। ये जो सबसे गंदी आदत है। हमारे यहाँ क्या बोला जाता है मैं बताऊँ आप लोगों को, हमारे यहाँ बोला जाता है ना कि स्त्री जो होती है ना वो लक्ष्मी होती है, बरकत होती है। स्त्री को जितना मतलब खुश रखोगे ना, आपके घर में उतनी बरकत आएगी। आपकी बीवी, आपकी बेटी, आपकी बहन, आप पड़ोस जितना इज्जत दोगे आप औरत जात को, एक औरत जात को आप जितना इज्जत दोगे, जितनी खुशी दोगे आप, उस आपको उतनी ज़्यादा बरकत मिलेगी, आपके घर में बरकत आएगी। लेकिन आप जितना ज़्यादा रुलाओगे, किसी औरत का अपमान करोगे, आपके घर में बरकत नहीं आएगी। आप आपके पास जो है वो भी छिन जाएगा। किसी औरत का आंसू, किसी औरत की हाय, किसी औरत की बद्दुआ, ये बहुत ताकतवर होती है। ये पूरी कायनात को जलाकर राख रखने की इसमें हिम्मत होती है। आपकी दुनिया उजड़ सकती है एक औरत की हाय अगर बद्दुआ लगे तो। और आप तो आप तो आपको तो किसी के आंसू पे भी तरस नहीं आता है ना। जब सितारा जी रो रही थी तब आप बोल रहे थे ये नाटक कर रही है, आंसू बहा रही है, ये कर रही है, वो कर रही है। आपको थोड़ी भी दया नहीं आई थी? कैसे इंसान हैं आप? अगर किसी के साथ गलत हो रहा है, यही सब है। आप जैसे लोग ही होते हैं कि पहले तो ऐसे आप लोग औरतों का साथ देते नहीं हैं, और जो लोग साथ देते हैं आप लोग उनको भी बुरा भला बोलते हैं आप लोग। उसके बाद आप लोग जो मतलब सपोर्ट करने वालों को उल्टा सीधा बोलना, गलत बोलना, और उसके बाद मतलब दूसरे के दुख पर मजाक उड़ाना, हंसना, ये कैसा है? कैसी इंसानियत है ये? पहले आप ये सोचिए, ये इंसानियत कैसी है कि किसी के दुख में आप खड़े नहीं हो सक रहे हैं उसके साथ। खुशी की बात तो छोड़ ही दो, खुशी में तो आप लोगों को जलन हो ही रही है, सबको दिख रहा है कि किस तरह से जब ऊपर वाला उन्हें दे रहा है भर भर के, आ, उनके चैनल को ग्रो कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, तो कितने लोग जल रहे हैं, कितने लोगों को जलन हो रही है, ये सबको दिख रहा है। <clears throat> पर जब आप लोग जले पर नमक छिड़कते हैं ना, एक तो किसी को ऊपर वाले ने थोड़ा दुख दे दिया है और उस दुख को या इंसान ने दुख दिया है, उस दुख पर आप लोग क्या कर रहे हैं और कुरेद रहे हैं। सिर्फ कुरेद नहीं रहे हैं, कुरेदने के साथ साथ आप लोग नमक भी छिड़क रहे हैं ताकि वो और तड़पे और रोए, और उसके सपोर्ट करने वालों को भी आप लोग उल्टा सीधा बोलते हैं। तो ये सब करना प्लीज़ बंद करिए, प्लीज़ बंद करिए ये सब करना। ये सब करके आप लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला है।
कुछ भी नहीं। किसी की हाय, किसी की बद्दुआ, किसी का आंसू मत लीजिए आप लोग, वरना सच में आप लोग कहीं के नहीं रहेंगे। और ये मैं कोई धमकी नहीं दे रही हूँ, ये मैं सच्चाई बोल रही हूँ, सच्चाई याद रखिएगा। ये कहीं भी हो, औरत के आंसू बहुत ज़्यादा ताकतवर होते हैं और औरत की हंसी खुशी भी बहुत ज़्यादा ताकतवर होती है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आप लोगों को मेरा वीडियो? तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और अपना प्यार बनाए रखिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.